Hello and big welcome to cpsharma classes. आज का वीडियो है हमारा NET JRF के बारे में, UGCNET exam के बारे में, क्या-क्या एलिजिबिलिटी है इसकी, क्या-क्या एज लिमिट है, एग्जाम फीस कितनी है, एग्जाम पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है, क्वालिफाइंग मार्क्स क्या है, एग्जाम कब होता है, इन सभी के बारे में आज हम डिटेल से देखेंगे NET JRF की संपूर्ण जानकारी। ठीक है, what is NET JRF, eligibility, age limit, exam fees, exam pattern, इसमें कितने पेपर लगेंगे, राइट, और कट ऑफ कितनी जाएगी, इन सभी के बारे में देखने वाले हैं। तो what is NET JRF? UGCNET होता है एक, एक होता है सीएसआईआर नेट। यहां पे बात कर रहे हैं अपन UGCNET के बारे में। नेट है नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। अगर आप नेट क्वालिफाई कर जाते हैं तो आप कॉलेज में प्रोफेसर बनने के एलिजिबल हो जाते हैं, राइट। अगर जो आपका JRF होता है वो होता है जूनियर रिसर्च फेलोशिप। अगर आप JRF क्वालिफाई करते हैं तो आप पीएचडी के लिए, किसी रिसर्च के लिए आप जा सकते हैं, ओके। और जो आपका UGCNET होता है वो एनटीए कंडक्ट करवाती है। एनटीए क्या है? नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है। ये UGCNET का और JRF का पेपर तय करती है। इसकी एलिजिबिलिटी क्या है? आपको मिनिमम एलिजिबिलिटी होती है पोस्ट ग्रेजुएशन। आप अगर पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं या कर चुके हैं तो आप NET JRF के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन में आपकी मिनिमम 55% मार्क्स जनरल कैटेगरी के लिए एंड 5% इससे कम जो रिजर्व कैटेगरीज हैं उनके लिए होने चाहिए। एज लिमिट की अगर हम बात करें तो JRF में एज लिमिट होती है और नेट में कोई एज लिमिट नहीं होती है। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए no upper age limit, okay. तो ध्यान रखना, अगर JRF आप कर रहे हैं तो JRF के लिए 30 ईयर होती है जनरल कैटेगरी के लिए, 33 ईयर होती है ओबीसी के लिए एंड एससी एसटी के लिए 35 ईयर्स एज लिमिट होती है। बट जो असिस्टेंट प्रोफेसर है, नेट है, उसके लिए कोई भी अपर एज लिमिट नहीं होती है, ध्यान रखना। नेट और जो JRF है दोनों में अंतर क्या है ये भी मैं आगे आपको बताने वाला हूं। सो गाइस, इस वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। अब हम देखते हैं एग्जाम फीस के बारे में। जो NET JRF है उसका एग्जाम लगता है तो उसकी एग्जाम फीस कितनी है। जनरल कैंडिडेट्स के लिए ये फीस एक हजार रुपए है, ओबीसी के लिए पांच सौ रुपए और एससी एसटी कैटेगरी के लिए ये ढाई सौ रुपए फीस रखी गई है। अगर एग्जाम पैटर्न की बात करें तो NET JRF में दो पेपर लगते हैं आपके। एक जो पेपर होगा वो नॉर्मल पेपर होता है और सेकंड जो पेपर होता है वो आपका मेन सब्जेक्ट के बेस पे पेपर होता है। ये एग्जाम ऑनलाइन होती है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में हो सकती है एग्जाम। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं, याद रखना। NET JRF है उसमें नो माइनस मार्किंग होती है, टाइमिंग आपके पास थ्री आवर्स होती है, ध्यान रखना। अगर एग्जाम पैटर्न की अपन बात करें तो क्या होता है कि इसमें दो पेपर लगते हैं और पहला जो पेपर होगा उसमें 50 क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव होते हैं, 50 क्वेश्चन 100 मार्क्स के हो गए, यानी एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है। पेपर सेकंड में क्या होता है, पेपर सेकंड में 100 क्वेश्चंस आते हैं जो आपकी मेन सब्जेक्ट है उससे ये पेपर होता है सेकंड, और ये 200 नंबर का पेपर होता है, ओके।
अगर हम सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में क्या होता है, पेपर फर्स्ट का जो सिलेबस है उसमें टीचिंग एप्टीट्यूड आता है, रिसर्च एप्टीट्यूड आता है, डाटा इंटरप्रिटेशन आता है, मैथमेटिकल जो एप्टीट्यूड आएगा, रीजनिंग आएगी आती है, लॉजिकल रीजनिंग आती है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी पे बेस पेपर आता है, ठीक है, डेवलपमेंट, एनवायरनमेंट, ये सभी मिक्सिंग आती है फर्स्ट पेपर में। और जो आपका पेपर सेकंड होता है वो मेन आपकी जो सब्जेक्ट होती है, जैसे आपने जूलॉजी से किया है तो जूलॉजी आएगी, अगर केमिस्ट्री से किया है केमिस्ट्री, हिंदी से किया है हिंदी साहित्य, जो जिस भी सब्जेक्ट से फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो, जिस भी सब्जेक्ट से आपने किया है वो मेन सब्जेक्ट का सेकंड पेपर लगता है। और जो सेकंड पेपर होता है उसमें 100 क्वेश्चन आते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहते हैं और नो माइनस मार्किंग रहती है इसमें। अगर क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करें तो एक तो होता है क्वालिफाइंग मार्क्स और एक होती है कट ऑफ, तो दोनों चीज अलग-अलग होती है। क्वालिफाइंग मार्क्स तो जनरल कैटेगरी के लिए 40% है और S C, S T, O B C, P W D के लिए 35% के लगभग है ये थोड़ा। और जो कट ऑफ है वो बिल्कुल डिफरेंट होती है। NET JRF की जो कट ऑफ है वो बहुत अलग-अलग है, क्वालिफाइंग मार्क्स अलग है, कट ऑफ अलग जाती है। ध्यान रखना कट ऑफ क्वालिफाइंग मार्क्स से बहुत ज्यादा जाएगी। तो डियर स्टूडेंट्स, आपने देखा जो NET JRF है, नेट अलग है, JRF अलग है। सिंपली अगर आप नेट क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपको क्या होगा कि अगर नेट क्वालिफाई कर गए ना आप, तो आपको असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, आप कॉलेज लेक्चरर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, राइट। अगर आपने JRF क्लियर कर ली, पेपर तो एक लगेगा, पर इनकी क्या है कि जो कट ऑफ होती है, नेट की कट ऑफ अलग रहती है एंड JRF की कट ऑफ कुछ हाई जाती है थोड़ी, तो JRF की कट ऑफ अलग रहती है। आप JRF के लिए एलिजिबल हो जाते हैं तो आप शोध कार्य में जा सकते हैं, रिसर्च में जा सकते हैं, साइंटिस्ट किसी भी रिसर्च फील्ड में आप उसमें काम कर सकते हैं। अगर आप JRF क्लियर कर जाते हैं तो आपको फेलोशिप मिल जाती है, ठीक है। तो JRF जूनियर रिसर्च फेलोशिप होती है, इसको आप अगर क्वालिफाई करते हैं तो आपको लगभग 26,000 से 30,000 के बीच में पर मंथ पेमेंट मिलता है, आपको पैसे मिलते हैं पर मंथ, ठीक है। ये जिससे मतलब जो आपकी जो भी रिसर्च कर रहे हैं उसको दिखाना पड़ता है और उसके बेसिस पे आपको ये पेमेंट मिलता है पर मंथ, राइट। अगर आप 2 साल की JRF निकाल कर लेते हैं, मिनिमम 2 साल लगते हैं इसमें, तो 2 साल की अगर आप JRF कर लेते हैं तो इसके बाद आप प्रमोट होते हैं SRF में, सीनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए। और इसमें जो आपका स्टिपेंड है, यानी जो पेमेंट आपको मिलने वाला है वो ज्यादा हो जाता है, वो 36,000 से 40,000 तक हो जाता है। वो वेरी करता है कि आप किस कॉलेज में गए हैं, कॉलेजों के बेसिस पे वो अलग-अलग पेमेंट रहता है, कुछ में 36, 37, 38 ऐसे वेरी करता रहता है, ठीक है गाइस। तो <clears throat> आज अपन ने देखा है कि जो NET JRF है उसके बारे में सारी डिटेल देखनी है अपन ने, नेट क्या है, JRF क्या है, SRF क्या है। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स तक पहुंचाएं। Thank you guys, thank you so much.